नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आपका दोस्त doctor Sarthak Chauhan, sexologist and SexEducator। दोस्तों, अभी पिछले कुछ टाइम पहले हमने अपने YouTube चैनल के माध्यम से आपको बताया था हस्तमैथुन के क्या नुकसान हैं और क्या कारण है। दोस्तों, हमने अपने डिस्क्रिप्शन में नंबर जो दे रखा है उस पर काफ़ी लोगों के मैसेजेस आए, मुझे बहुत अच्छा लगा आप सबका प्यार और सहयोग देखकर। इतने कम दिनों में हमारे सब्सक्राइबर भी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और YouTube परिवार में भी काफ़ी इजाफा हो रहा है। युवा वर्ग से मुझे जैसी उम्मीद थी उससे कहीं ज़्यादा, अ, जो है लोगों का रिएक्शन आ रहा है, अच्छा रिएक्शन आ रहा है। मेरे कुछ प्यारे दोस्तों ने मुझसे व्हाट्सएप पर मैसेज करके सवाल जवाब पूछे। उन्होंने बोला कि सर, कम उम्र में हस्तमैथुन जो लोग स्टार्ट कर देते हैं, यदि वो सप्ताह में पहले जैसे सात दिन करते हैं लगातार या दिन में दो दो तीन तीन बार, जानकारी जानकारी के अभाव के कारण हो या यूँ कह लीजिए कि उन्हें पता नहीं होता कि क्या इसके डिसएडवांटेज हैं, शौक शौक में शुरुआत में लत लग जाती है कम उम्र में, फिर उसके बाद वो चीज़ें बढ़ती जाती हैं, बढ़ती जाती हैं। तो ऐसे ही मैं यहाँ एक कहानी शेयर करने के लिए आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिए, आपको बहुत ज़्यादा अच्छी जानकारी मिलेगी, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, मेरे पास कल ही एक हमारे YouTube से नंबर उठाया जिन साथी ने, उनका फ़ोन आया। उन्होंने बोला कि सर मैं फ़ला फ़ला बोल रहा हूँ और मेरे साथ ये दिक्कत है कि पहले मैं दिन में तीन बार हस्तमैथुन करता था, लेकिन उम्र के साथ ये धीरे धीरे मैंने कम तो कर लिया है, लेकिन अब मेरी उम्र लगभग 21 साल 22 साल के आसपास हो चुकी है। पढ़ाई में मन नहीं लग पाता है, आंखों में कमजोरी है और मेरे बाल बहुत ज़्यादा टूटने लगे हैं। तो दोस्तों, मैंने उनकी सारी बातें सुनी, तो मैंने उनसे पूछा कि आप कितनी बार हस्तमैथुन करते हैं? तो उन्होंने मुझसे बताया कि सर अब मैं जो है सप्ताह में दो बार या तीन बार करता हूँ। तो मैंने उनसे बोला कि भाई अब भी दो या तीन बार क्यों कर रहे हो जब आपको इसके इतने ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं? आपने इतना सारा जो है, ये हस्तमैथुन किया है, Masturbation की है, तो क्यों आप इसे छोड़ नहीं सकते? तो उनका सीधा सा जवाब था कि सर मैं चाहता हूँ, मुझसे मेरे यार दोस्त भी मना करते हैं जो मुझसे बड़े हैं उम्र में, मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में ये मुझे दिक्कत देगा, आपकी वीडियो के माध्यम से भी मुझे लगा कि ये प्रॉब्लम दे सकता है आने वाले टाइम के लिए, लेकिन मैं चाहकर भी नहीं छोड़ पा रहा। तो मैंने उन्हें कुछ उपाय बताए, बताया कि भाई मेडिटेशन करो, सुबह सुबह जल्दी उठो, योगा अभ्यास करो, सूर्य नमस्कार करो, शरीर को काम में लगाओ, अकेलेपन से दूर रहो। तो उन्होंने मुझे बड़ी एक अजीब कहेंगे या समझ लीजिए कि हर किसी की लाइफ में हो सकता है ऐसा होता हो, उन्होंने बोला कि सर मैं अपने आप को बिजी भी बहुत रखता हूँ, आध्यात्मिक की तरफ भी हूँ, लेकिन मैं छोड़ नहीं पा रहा। उसका क्या रीज़न है? उन्होंने बताया कि वो जब नहाने के लिए जाते हैं बाथरूम में, जब वो एकांत में होते हैं, तब उनका मन अचानक से करने लगता है।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पास्ट में उनकी मन शक्ति यानी कि जो अंतर की जो शक्ति है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है। थोड़ा सा भी इरेक्शन आता है वो Masturbation करना शुरू कर देते हैं। जैसे तैसे करके मैंने उन्हें थोड़ा बहुत ज़्यादा समझाया। मैंने कहा कि भाई देखिए, हम तो सलाह दे सकते हैं, आपके माता पिता आपको सलाह दे सकते हैं, बेहतर सलाह दे सकते हैं, बेहतर दवा दे सकते हैं, लेकिन छोड़ना तो देखो आपको ही है। तो उन्होंने बोला कि हाँ सर, बात तो ये भी बहुत अच्छी आपने बोला। तो मैंने उनसे बोला, और मैं ये अपनी वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को समझा रहा हूँ कि दोस्तों जो लोग Masturbation छोड़ना चाहते हैं वो आज से ही हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसका Reason क्या है? ऐसा नहीं कि मैं सबसे अच्छा पढ़ाता हूँ या ऐसा नहीं है कि मैं ही अच्छा समझाता हूँ, मुझसे भी ज़्यादा ज़्यादा बेहतर है, लेकिन मैं एक युवा हूँ और एक युवा डॉक्टर होने के नाते मेरा ये कर्तव्य बनता है कि मैं आप सबको सही सलाह दूँ। मैंने YouTube पर बहुत सारी डॉक्टरनी देखी हैं, बहुत सारे ऐसे डॉक्टर देखे हैं जो Masturbation के हज़ारों फ़ायदे बता रहे हैं। अरे भैया, क्यों बर्बाद कर रहे हो किसी को? Masturbation के फ़ायदे हो सकते हैं। मान लीजिए, सपोज that हमने मान लिया कि आपने बताया कि दस फ़ायदे, आपने बनाया सात फ़ायदे, आप अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए उसे बढ़ा, मतलब इतना बढ़ा चढ़ा के बता रहे हैं, लेकिन जिस व्यक्ति को लत लग गई तो फिर वो कैसे छूटेगी? उसका भी कोई आप, आप कारण बताते हैं या उसका भी कोई आप इलाज बताते हैं या नहीं बताते हैं। आपने दस फ़ायदे बता दिए, व्यक्ति ने उसको करना शुरू कर दिया, आज वो इस स्टेज पर पहुंच गया है कि वो अपने आप को निराशा की ओर देखता है, वो देखता है कि वो पता नहीं कहाँ जा रहा है। तो मेरे उन सभी दोस्तों से, जो मेरे दोस्त जो Masturbation करते हैं और मेरे जो साथी हैं डॉक्टर, मैं उनसे भी कहना चाहूँगा कि व्यूज़ के लिए इतना नीचे ना गिरिए कि किसी को भी कुछ भी अनर्गल बातें आप बताने, बताना शुरू कर दें। तो दोस्तों, अभी हमारा YouTube channel start हुआ है, हम इसके माध्यम से आपको यही सारी जानकारी देना चाहते हैं कि हस्तमैथुन को आप एकदम तो नहीं छोड़ सकते क्योंकि पुरानी दिक्कत है, लेकिन इसको आप बहुत अच्छे से, हमारी मेडिकल लाइन में होती है टेपरिंग विधि। तो टेपरिंग का मतलब है कि धीरे धीरे ढाल से नीचे आना और धीरे धीरे ऊपर जाना। तो दोस्तों, आप धीरे धीरे करके, जैसे आप सप्ताह में सातों दिन करते हैं तो फिर आप छठे दिन कीजिए, धीरे धीरे पंद्रह दिन बाद आप पंद्रह मतलब पाँचवें दिन आइए, फिर चौथे दिन आइए, फिर तीसरे दिन आइए, फिर सप्ताह में एक दिन कर दीजिए। आप पाएंगे कि आपके शरीर में अभूतपूर्व जो है ऊर्जा का संचार हो रहा है। आपके माइंड में बातें जो पहले आप भूल रहे थे कि ताले की चाबी कहीं रख दी है और मैं भूल रहा हूँ, कि लोक मैंने लगाया था पता नहीं लगाया कि नहीं लगाया, गैस पर मैंने कोई सामान रखा था कि वो रखा हुआ है या नहीं रखा हुआ है, मतलब आपके मन में जो संशय है ये धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाएगा। ये Masturbation करने वाले के साथ अक्सर होता है और युवा वर्ग के साथ तो ज़्यादातर होता है क्योंकि उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो दोस्तों, धीरे धीरे करके उसे त्यागिए और ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आज वीडियो शूट करने का एक माध्यम ये भी था, मेरा जो उद्देश्य था वो ये है कि आप मेरे बाल देख रहे होंगे दोस्तों, मेरे बालों में आप देखिए शाइनिंग, एक तरीके की शाइनिंग भी देख लीजिए। नॉर्मली मैं ऑयल लगाता हूँ, हम अपना हेयर ऑयल भी तैयार करते हैं।
दोस्तों, आजकल युवा वर्ग में हस्तमैथुन के कारण जो उनका टेस्टोस्टेरोन है, यानी कि जो मेल हार्मोन होता है, उसमें डीएचटी यानी कि ड्राई हाइड्रोटेस्टोस्टेरोन का लेवल घट बढ़ जाता है। जब वो ऊपर नीचे होता है तो दोस्तों सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है बालों के टूटने का। तो यदि आप अपने बालों को टूटने से बचाना चाहते हैं, यदि आप अपनी आने वाली सेक्स लाइफ को बेहतर बनाना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आपकी जो सेक्स ड्राइव हो वो काफ़ी लंबी हो, यदि आप चाहते हैं कि आपका जो पार्टनर हो आपसे हमेशा खुश रहे, यदि आप चाहते हैं कि आपके बालों में हमेशा शाइनिंग बनी रहे, और यदि आप चाहते हैं कि आप हरफन मौला बने रहें, हमेशा खुश रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें, आपके दांत मजबूत हों, आपकी आवाज़ में वो ताकत हो, आपकी जो है स्किन पे वो ग्लो हो जो होनी चाहिए वास्तविकता में, तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने वीर्य यानी ओज को अभी बचा करके रखना होगा। जब शादी होगी तो उसके बाद बहुत सारे लोग हमने देखा है कि शादी के एक दो साल ठीक रहते हैं, फिर उनका मन नहीं करता। तो वो ऐसे ही लोग होते हैं कि उत्सुकता बस वो ज़्यादा ज़्यादा Masturbation करते हैं, शादी से पहले, अपनी शादी से पहले जो है सेक्स करने लगते हैं। तो ये जो थोड़ी-थोड़ी जो चीज़ें हैं इनको त्यागिए और अच्छी लाइफ स्टाइल अपनाइए। दोस्तों, चैनल के माध्यम से मैं ये भी कहना चाहूँगा अपने युवा वर्ग जो हमारा जो वीडियो देख रहा है या जो बड़ी उम्र के भी जो लोग देख रहे हैं कि सेक्स एजुकेशन अच्छी एजुकेशन है, इसे अपनाइए, क्योंकि जब तक आप इस पर बात नहीं करेंगे, जब तक आप जानेंगे नहीं, तब तक आप आगे को समझेंगे कैसे, और जब तक समझेंगे नहीं तो आप उसे उपयोग कैसे करेंगे अपनी लाइफ में। जैसे क्या है कि आप एक छोटी सी चीज़ मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन मैं माफ़ी चाहूँगा। दोस्तों, बाइक होती है, मोटरसाइकिल होती है, उसे सौ लोग चलाते हैं तो सौ तरीक़ों से चलाते हैं, एक हज़ार लोग चलाते हैं तो एक हज़ार तरीक़ों से चलाते हैं। ऐसे ही सेक्स लाइफ है, हर व्यक्ति की अपनी एक अलग कैपेसिटी होती है, हर व्यक्ति की अपनी एक अलग ऊर्जा होती है, हर व्यक्ति की अपनी एक समझ होती है। तो मैं चाहता हूं कि आप अच्छी समझ, अच्छी ऊर्जा और अच्छी सेक्स ड्राइव के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और हस्तमैथुन की आदत आज ही छोड़ दीजिए, इसके कोई फ़ायदे नहीं है। मैं बता रहा हूँ आपको दोस्तों, इसके कोई भी फ़ायदे नहीं है, इसके नुकसान ही नुकसान है। शादी के बाद कीजिए जो करना है आपको, सेक्स कीजिए, हस्तमैथुन मत कीजिए, आज ही छोड़ दीजिए और अपनी पढ़ाई में मन लगाइए। और युवा वर्ग से मैं फिर से जो है कहना चाहूँगा कि दोस्तों, आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमारे कमेंट में लिख सकते हैं कि डॉक्टर साहब हमको ये चीज़ अच्छी लगी, या हमको इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, या इस टॉपिक पर नहीं चाहिए, या कुछ भी आप बता सकते हैं। जैसा जैसा आपका सजेशन मिलेगा वैसे वैसे हम अपने YouTube चैनल को आगे के लिए जो है रन करेंगे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।